जून की शुरुआत में 45 साल के राजेश कुमार को खांसी आनी शुरू हो गई। कुछ दिनों में उन्हें तेज़ बुखार हो गया। उन्होंने कोरोना वायरस का टेस्ट नहीं कराया। इसके बजाय वो पाँच दिन तक बुखार की दवाई लेते रहे, लेकिन बुखार बना रहा और जल्द ही उन्हें सांस लेने में भी तकलीफ होने लगी। उनके परिवार ने उन्हें टेस्ट कराने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। उन्हें लग रहा था कि उन्हें किसी कीमत पर कोरोना नहीं हो सकता, क्योंकि दिल्ली में अपने घर से वे शायद ही बाहर निकले हों। साथ ही उन्होंने किसी ऐसे शख्स से मुलाकात भी नहीं की थी जिसे कोरोना का संक्रमण रहा हो या जिसके संक्रमित होने का शक रहा हो। लक्षण दिखाई देने के आठ दिन बाद उनकी हालत बिगड़ गई। उन्हें अस्पताल ले जाया गया। टेस्ट में वे कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए। उन्होंने कहा कि वे बच गए, लेकिन डॉक्टरों ने बताया कि अगर उन्हें अस्पताल लाने में थोड़ी और देर हो गई होती तो उनकी ज़िंदगी पर यह चूक भारी पड़ सकती थी। राजेश कुमार को अब तक नहीं पता कि उन्हें कहाँ से कोरोना का संक्रमण हुआ था। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस तरह के कई मामले हैं। इससे साबित होता है कि भारत में कोरोना वायरस सामुदायिक फैलाव की शक्ल ले चुका है, लेकिन सरकार यह मानने से इनकार कर रही है कि देश कम्युनिटी ट्रांसमिशन के दौर में पहुँच गया है। सरकार का कहना है कि इस शब्द की कोई स्पष्ट परिभाषा नहीं है और हर देश अपनी स्थानीय परिस्थिति के हिसाब से इसे तय कर रहा है। अब तक केरल और बंगाल ही ऐसे राज्य हैं जिन्होंने मान लिया है कि उनके यहाँ कोरोना का सामुदायिक विस्तार हो चुका है। लेकिन इस मामले में वैश्विक समझ आसान है। जब बड़े पैमाने पर मामलों में यह पता न चल सके कि संक्रमण का जरिया क्या है, तो इसे कम्युनिटी ट्रांसमिशन माना जाना चाहिए। डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस भी यही कहती हैं। अगर बड़े पैमाने पर संक्रमितों की कड़ियों को जोड़ा नहीं जा पा रहा हो तो इसे कम्युनिटी ट्रांसमिशन का पता चलता है। दिल्ली के सर गंगाराम हॉस्पिटल के सेंटर फॉर चेस्ट सर्जरी के चेयरमैन डॉक्टर अरविंद कुमार के मुताबिक निश्चित तौर पर भारत में ऐसा हो रहा है। उनका कहना है कि अस्पतालों में अब ऐसे काफ़ी ज़्यादा लोग आ रहे हैं जिनके संक्रमण का जरिया पता नहीं लगाया जा सकता है। वह कहते हैं कि मामलों की बढ़ती संख्या इस चीज़ की पुष्टि कर रही है। एक के बाद एक राज्यों में संक्रमण की दर में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। आपके सामने जो कुछ भी हो रहा है उसे आप नकार नहीं सकते हैं। लेकिन सरकार इससे सहमत नहीं है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए के एक बड़े डॉक्टर ने हाल में ही माना था कि भारत कम्युनिटी ट्रांसमिशन के दौर में पहुँच गया है, लेकिन आईएमए दो दिन बाद इस बयान से पीछे हट गया। आईएमए ने कहा कि यह डॉक्टर की निजी राय हो सकती है। वायरोलॉजिस्ट डॉक्टर शाहिद जमील का कहना है कि सरकार को डॉक्टरों और एक्सपर्ट्स की बात सुननी चाहिए और साक्ष्यों को स्वीकार करना चाहिए। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि वायरस एक महीने पहले के मुकाबले ज़्यादा फैल चुका है। आंध्र प्रदेश और बिहार जैसे राज्यों में और शहरी घने बसे इलाकों से बाहर निकलकर दूसरी जगहों से भी बड़े पैमाने पर अब संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं। इनमें से कई इसके लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि ये अभी तक दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों को क्वारंटीन करने और टेस्टिंग करने पर ज़्यादा जोर दे रहे थे, लेकिन इन्होंने वायरस के स्थानीय फैलाव को रोकने के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठाए थे।
कई राज्यों के पास इतने साधन भी नहीं हैं जिनसे वे अपने यहाँ आने वाले हर शख्स को ट्रेस कर सकें और उसकी टेस्टिंग कर सकें। डॉक्टर जमील कहते हैं कि इस तरह की सोच रही है कि वायरस बड़े शहरों और कुछ खास हॉटस्पॉट राज्यों में ही रोक लिया जाएगा और यह देश के दूसरे हिस्सों में नहीं पहुंच पाएगा। ऐसा नहीं हुआ और अब कोविड 19 बेधड़क देश में फैलता जा रहा है। कोरोना वायरस तेजी से एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है और इस ट्रांसमिशन की चेन का पता लगाना मुश्किल होता जा रहा है। डॉक्टर जमील बताते हैं कि सरकार के खुद के सर्वे से यह जाहिर हो रहा है कि संक्रमितों में से 40 फीसदी रेस्पोंडेंट को यह पता ही नहीं चला कि उन्हें कहां से यह बीमारी हुई है। वह कहते हैं कि हमारे पास इस बात के पर्याप्त साक्ष्य हैं कि यह कम्युनिटी ट्रांसमिशन है, लेकिन एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह सब रातों रात नहीं हुआ है। उनका कहना है कि ऐसा कई हफ्तों में हुआ है क्योंकि सरकार लगातार इसे नकारती रही है। डॉक्टर कुमार का कहना है कि महामारी के शुरुआती चरणों में ही स्थानीय स्तर पर कम्युनिटी ट्रांसमिशन नजर आने लगा था, लेकिन अब यह पूरे देश में फैल चुका है। अब यह सबके सामने मौजूद है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि वे केवल इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि सरकार इस मसले पर ज़्यादा बोल नहीं रही है। साथ ही सरकार ने अपने रुख को साबित करने के लिए कोई आधिकारिक परिभाषा भी नहीं जारी की है। तो क्या सरकार अपनी नाकामी को जाहिर करने से बच रही है? कम्युनिटी ट्रांसमिशन को ना मानने की एक वजह यह हो सकती है कि सरकार इसे अपनी नीतियों के फेल होने के तौर पर देखती हो। डॉक्टर जमील कहते हैं कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन के लिए सरकार को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। वे कहते हैं कि यह चीज़ डेटा के साथ पुख्ता होनी चाहिए और वैज्ञानिक रूप से सामने आने वाली चीज़ों को स्वीकार किया जाना चाहिए। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इसे नकारने से और दबाव बढ़ेगा और इससे एक गैर ज़रूरी बहस शुरू हो जाएगी। सरकार के साथ काम कर चुके एक प्रमुख महामारी विज्ञानी डॉक्टर ललित कांत कहते हैं कि यह तर्क अब बेमानी है। वे कहते हैं, हमें अपनी स्ट्रेटजी को ज़्यादा सुधारने की ज़रूरत है। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हम इसे कम्युनिटी ट्रांसमिशन कहते हैं या नहीं। वे बताते हैं कि संक्रमण लगातार गंभीर हो रहा है और यही कड़वा सच है। लेकिन कम्युनिटी ट्रांसमिशन को स्वीकार कर लेने से एक बड़े नीतिगत बदलाव की ज़रूरत पड़ सकती है। WHO का कहना है कि बड़े पैमाने पर कम्युनिटी ट्रांसमिशन के माहौल में हर केस को पहचानने, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और क्वारंटीन करने जैसी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके बजाय WHO सलाह देता है कि देशों को डेटा के जरिए वायरस के भौगोलिक फैलाव को देखना चाहिए और उसी हिसाब से हेल्थ केयर सुविधाओं की तैनाती करनी चाहिए। डॉक्टर कांत का कहना है कि हो सकता है सरकार इस वक्त नीतियों में कोई बड़ा बदलाव ना चाहती हो। इसकी वजह यह भी हो सकती है कि केंद्र और राज्यों की सरकारों को टेस्टिंग को बढ़ाने और ट्रेसिंग की व्यवस्थाएं स्थापित करने में इतने महीनों का वक्त लगा है। दूसरी चुनौती यह है कि महामारी भारत के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग चरणों में है, जिससे पूरी नीति में बदलाव करना मुश्किल है। कांत कहते हैं, इसके बावजूद लगातार इनकार करने को उचित नहीं ठहराया जा सकता। वे कहते हैं कि लोगों को जानने का अधिकार है और सरकार को पारदर्शी होना चाहिए।